Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 47 है। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि लोकप्रिय हार्वर्ड स्टेप परीक्षण जो कि एरोबिक और अनएरोबिक क्षमता को मापता है, प्रारंभ में बनाया गया था। तो दोस्तों, यह प्रारंभ में कॉलेज के लड़कों के लिए बनाया गया था हार्वर्ड स्टेप टेस्ट, और इसका निर्माण उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्रोहा के द्वारा किया गया था। ठीक है, कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के परीक्षण के लिए मानक बनाते समय लड़कियों एवं लड़कों में अंतर देखना आवश्यक नहीं है? कौशल परीक्षण, तंदुरुस्ती परीक्षण, एथलेटिक परीक्षण की बुद्धि परीक्षण। तो दोस्तों, कौशल परीक्षण, तंदुरुस्ती परीक्षण, एथलेटिक परीक्षण, इन तीनों का मानक बनाते समय लड़कियों और लड़कों में अंतर देखना आवश्यक है, बट बुद्धि परीक्षण में हमको अंतर देखना आवश्यक नहीं है परीक्षा का मानक बनाते समय दोस्तों, क्योंकि लड़के लड़की का होने से बुद्धि में कम या ज्यादा नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पे बुद्धि परीक्षण option number D correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस में सुधार के लिए किस प्रशिक्षण का प्रयोग होता है? तो दोस्तों, स्ट्रेंथ एंड्योरेंस के सुधार के लिए सर्किट ट्रेनिंग का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे इंटरवल में ट्रेनिंग दिया है। इंटरवल ट्रेनिंग जो होता है वो सहनशीलता एवं गति सहनशीलता को सुधार करता है, डेवलप करता है। एंड फार्टलेक जो होता है वह सहनशीलता को डेवलप करता है। एंड सर्किट ट्रेनिंग जो होता है वह स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी शक्ति सहनशीलता को डेवलप करता है। सर्किट ट्रेनिंग का खोज किया था मॉर्गन एंड एडमसन ने, लंदन में किया था, और सर्किट ट्रेनिंग द्वारा स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को डेवलप किया जाता है, जिससे चाल, शक्ति और धैर्य के विकास में सर्किट ट्रेनिंग एक उत्तम तरीका होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल सहन शक्ति का विकास निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा सकता है? तो दोस्तों बल सहन शक्ति का विकास किसके द्वारा किया जा सकता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी होगा पर्वत धावन यानी हिल रनिंग। ठीक है, बल सहन शक्ति यानी स्ट्रेंथ एंड्योरेंस। तो दोस्तों हिल रनिंग द्वारा बल सहन शक्ति स्ट्रेंथ एंड्योरेंस का विकास होता है। हिल रनिंग यानी कि पहाड़ों पर चढ़ते समय, ऊपर चढ़ते समय अधिक बल लगाना पड़ता है, जिससे हमारे हेमस्ट्रिंग मसल्स और ग्लूटियस मांसपेशी को बलशाली, सहनशील और मजबूत बनाने में यह सहायता करता है। ठीक है, नेक्स्ट है, सहन शक्ति परीक्षण के लिए प्रयोग होता है। इसमें क्या प्रयोग होता है दोस्तों सहन शक्ति परीक्षण के लिए? ट्रेडमिल ऑप्शन नंबर सी है। दोस्तों किसी क्रियाकलाप या गतिविधि को जारी रख पाने की योग्यता को सहन शक्ति या सहन क्षमता कहते हैं। किसी क्रियाकलाप या गतिविधि को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी जारी रख पाने की क्षमता या करने की क्षमता सहन शक्ति होती है। इसके विपरीत इसके परीक्षण के लिए डॉक्टर केनेथ कूपर एवं विलियम स्टब ने सर्वप्रथम होम एक्सरसाइज यानी एरोबिक के रूप में ट्रेडमिल का प्रयोग किया। तो ट्रेडमिल का प्रयोग सबसे सर्वप्रथम किसने किया? कूपर एवं विलियम स्टब ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमिल का उपयोग को मापने के लिए किया जाता है। इसमें से ट्रेडमिल का प्रयोग किसको मापने के लिए किया जाएगा दोस्तों? इसमें शक्ति, गति, बल तीनों नहीं होगा, आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, दौड़ में किया गया कार्य। ट्रेडमिल आमतौर पर दोस्तों एक जगह, एक ही जगह पर रहने या दौड़ने के लिए उपकरण है, जैसा कि आप सब देखे होंगे। ट्रेडमिल का उपयोग दौड़ के लिए किए गए कार्य को मापने के लिए किया जाता है। इसका नियमित उपयोग करने से शरीर में रक्त संचार बढ़ता है एवं रक्तदाब कम करने व हृदय की मांसपेशियों को मजबूत बनाने में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यह और अधिक उन्नत प्रकार का लचक प्रशिक्षण है जिसमें लक्षित मांसपेशी समूह का खिंचाव और संकुचन दोनों शामिल है। तो यह किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह संबंधित है ऑप्शन नंबर डी, स्वांतरग्राही तंत्रिका पेशीय सरलीकरण, स्वांतरग्राही तंत्रिका पेशीय सरलीकरण से संबंधित है। दोस्तों स्वांतरग्राही तंत्रिका पेशी सरलीकरण एक उच्च तकनीकी लचक यानी फ्लेक्सिबिलिटी परीक्षण है।
दोस्तों, जिनमें लक्षित मांसपेशी समूह का खिंचाव और संकुचन होता है, लक्षित मांसपेशी समूह का खिंचाव और संकुचन होता है। दोस्तों, जो इसको पीएनएफ मेथड भी बोला जाता है, इसका फुल फॉर्म होता है प्रोपायोसेटिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन। यह लचकता बढ़ाने की सर्वोत्तम विधि होती है। दोस्तों, लचकता यानी फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप करने की विधियां हैं ballistic, static, dynamic PNF method, जिसमें से यह उच्च स्तर के खिलाड़ी द्वारा लचीलापन हासिल करने के लिए पीएनएफ मेथड का प्रयोग किया जाता है, यानी स्वतंत्र ग्राही तंत्रिका पेशी सरलीकरण, इसको इंग्लिश में प्रोपायोसेटिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलेशन बोला जाता है, जिसे शॉर्ट में पीएनएफ मेथड भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर पर निरंतर तनाव और निरंतर अधिभार का परिणाम होगा। दोस्तों, निरंतर तनाव और निरंतर अधिभार यानी कि ओवरलोड अच्छा नहीं माना जाता है। लोड दे करके आप परफॉर्मेंस को डेवलप कर सकते हैं, बट ओवरलोड दे करके नहीं। लोड देना अच्छी बात है, ओवरलोड देना गलत बात है। तो यहाँ पे निरंतर तनाव और निरंतर अधिभार का परिणाम का क्या क्या परिणाम होगा दोस्तों? तो यहाँ पे थकावट और चोट, निरंतर तनाव और निरंतर अधिभार का परिणाम हो जाएगा। Option number A correct answer हो जाएगा दोस्तों। और निरंतर तनाव अधिभार से इसके खिलाड़ी की परफॉर्मेंस में गिरावट आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांसपेशी सहन क्षमता जो है वो पुष्टि का एक घटक है, पुष्टि यानी फिटनेस का। इनमें से कौन सा मांसपेशी सहन क्षमता का सबसे अच्छा वर्णन करता है इसमें दोस्तों आप बताइएगा। ऑप्शन नंबर ए है भारी वजन उठाने में सक्षम होना, बी है एक छोटी दूरी तक तेजी से दौड़ने में सक्षम होना, ये भी नहीं है, और सी है समय की एक लंबी अवधि के लिए सीधी टांगों से अपने पैरों की उंगलियों को छूने में सक्षम होना, डी है थके बिना पुनरावृत्तीय कार्यों को पूरा करने में सक्षम होना। दोस्तों यहाँ पे सबसे उत्तम वर्णन है इसका ऑप्शन नंबर थके बिना पुनरावृत्ति कार्यों को पूरा करने में सक्षम होना, ठीक है। जहाँ पे पुनरावृत्ति आ जाए वहां पे सहनशीलता होगा, जहाँ एक बार आए वहां शक्ति होगा, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा में खेल विधि यानी प्ले वे इन एजुकेशन का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कार्ल वे, कार्लवेल कुक। दोस्तों शिक्षा में खेल विधि के प्रवर्तक कार्लवेल कुक को माना जाता है, बट प्राथमिक शिक्षा में खेल विधि की विचारधारा का सर्वप्रथम प्रयोग किया था फ्रॉवेल ने, जिन्हें किंडरगार्टन पद्धति के जनक भी बोला जाता है फ्रॉवेल को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा आइसोटोनिक प्रशिक्षण के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों आइसोटोनिक प्रशिक्षण में होता क्या है, इसमें आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, इसमें सेम तनाव बना रहता है और मांसपेशी छोटी बड़ी होती है और इसमें गतियां जो होती है प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देती हैं और जिस इन व्यायामों में कार्य होता है जिसके द्वारा मांसपेशी में तनाव बना रहता है, मांसपेशियों की लंबाई में वृद्धि और छोटी दोनों होती है, इसमें लचकता बढ़ती है और इसमें कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, कूदना, भार प्रशिक्षण आदि व्यायाम, मेडिसिन बॉल के साथ व्यायाम आदि आइसोटोनिक व्यायाम के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों इसमें आपका option number B weight training सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबल्य व्यायाम का दूसरा नाम है। सबल्य व्यायाम यानी कि आइसोटोनिक एक्सरसाइज का दूसरा नाम क्या है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी गतिशील व्यायाम सही हो जाएगा। सबल्य व्यायाम यानी आइसोटोनिक एक्सरसाइज को डायनामिक व्यायाम एक्सरसाइज भी बोला जाता है, यानी गतिशील व्यायाम भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाइपर एक्सटेंशन तब होता है जब एक्सटेंशन का कोण के परे होता है। किसके परे? 180 डिग्री के परे जब होता है कोण तो वो हाइपर एक्सटेंशन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण कार्यक्रम में एथलीट के खुराक में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होनी चाहिए। तो एथलेटिक की खुराक में कितनी कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होनी चाहिए? 60 से 65%। ठीक है दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, इसका बुनियादी कार्य ये होता है कि यह शरीर खास तौर पर हमारे दिमाग की तंतु प्रणाली को ऊर्जा या ताकत प्रदान करता है। जैसे कि दोस्तों आपको जब भूख लगता है तो आपका शरीर शिथिल पड़ जाता है, काम करना बंद करने लगता है, आप सुस्त पड़ जाते हैं। आप जो ही खाना खाते हैं पुनः आपके अंदर ऊर्जा बनने लगता है और पुनः आप उसी जोश से कार्य करने लगते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट यही कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के पाठ्य विवरण में किस बात का ध्यान रखना आवश्यक नहीं है? बच्चों की आवश्यकता पर, वित्त की सुविधाएं पर, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य पर कि धार्मिक सुधार पर। दोस्तों यहाँ पे धार्मिक सुधार पर बात ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है, जबकि बच्चों की आवश्यकता, वित्त एवं सुविधाएं, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य पर ध्यान रखना आवश्यक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के शारीरिक बनावट से संबंधित एक शैक्षिक पाठ्यक्रम को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? शारीरिक शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है? सर्वांगीण विकास करना, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, हर एक तरह का। दोस्तों एक परिभाषा है, शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा है। किसने दिया था? तो जेबी थॉमस ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक क्रियाओं में भाग लेने का मुख्य उद्देश्य है क्या है? गोल्फ का खेल जीतना, कि अपनी शक्ति का बेहतर प्रदर्शन करना, कि टेनिस खेल जीतना, कि 100 मीटर में अपना बेहतर समय देना। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, अपनी शक्ति का बेहतर प्रदर्शन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वजन घटाने का सबसे सुरक्षित और सबसे उपयुक्त तरीका है? डाइट गोलियों का उपयोग करना, कि समझदारी से खाना और पर्याप्त रूप से कसरत करना, कि पेट की सर्जरी करवाना, कि अनशन करना। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, समझदारी से खाना और पर्याप्त रूप से कसरत करना वजन घटाने का सुरक्षित और उपयुक्त तरीका है। दोस्तों व्यायाम करने से रक्त प्रवाह, हृदय धड़कन दर सामान्य होता है, कोलेस्ट्रॉल आयतन में कमी और कोशिकाओं की संख्या एवं कुशलता में वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता है लोगों के आम स्वास्थ्य में सुधार के लिए, कि मनुष्य के संबंधों को समझना, कि प्राकृतिक संपदा को बचाना, कि अनुवांशिक तथा वातावरण को समझना। तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता है लोगों के आम स्वास्थ्य में सुधार करना, ठीक है, और जिससे व्यक्ति के स्वास्थ्य और सुरक्षा आदतों के लिए निर्देशित देती है कि खेल व क्रीड़ाएं सुरक्षा और स्वास्थ्य प्रेरक पद्धति के तहत ही खेली जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का संबंध है किससे दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, स्वास्थ्य शिक्षा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा की गलत धारणा है कि, यानी कि लोग क्या गलत धारणा मानते हैं शारीरिक शिक्षा के प्रति, कि यह शारीरिक विकास से संबंध रखती है, कि व्यायाम ही शारीरिक शिक्षा है, कि सामाजिक विकास से संबंधित है, कि यह मानसिक विकास से संबंधित है। तो दोस्तों लोगों के प्रति, लोगों का शारीरिक शिक्षा के प्रति यह गलत धारणा है कि यह व्यायाम ही शारीरिक शिक्षा है, व्यायाम को ही वो शारीरिक शिक्षा समझते हैं, ये गलत धारणा है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जबकि शारीरिक शिक्षा क्या होता है? सर्वांगीण विकास करता है व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि शरीर के अंगों के विकास के लिए कौन सी शिक्षा महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों आप सभी आंसर दे लिए होंगे, शारीरिक शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे शारीरिक शिक्षा सर्वांगीण विकास करता है, जिससे मानसिक, सामाजिक, भावनात्मक, नाड़ी संस्थान, मांसपेशी संस्थान में समन्वय और स्वास्थ्य का संपूर्ण विकास शारीरिक शिक्षा के मुख्य उद्देश्य होते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगी खेलों में से प्रतियोगी खेलों से प्राप्त लाभ है क्या है? खिलाड़ियों के खेल प्रदर्शन को जानने में सहायक होते हैं, खिलाड़ियों की कमजोरी को जानने में सहायक होते हैं, खिलाड़ियों के तकनीकी कौशल के विकास में सहायक होते हैं, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये सभी को जानने में हम सहायक होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का ध्येय है। दोस्तों आप सभी को पता है शारीरिक शिक्षा का ध्येय है मनुष्य के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस पे वीडियो को वॉच करते रहिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाते रहिए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।